हमारी असली पहचान हमारे शब्दों से होती है। हम जैसा चाहें वैसा बोलकर किसी का भी दिल जीत सकते हैं। हमारा नेचर कैसा है, हम मेच्योर हैं या नहीं, ये सब कुछ हमारी बातों से ही पता चलता है। आज मैं आपको वो बातें बताने वाला हूँ जो आपको किसी बाहर के बंदे को कभी नहीं बतानी चाहिए, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि हमारे शब्द ही हमारी पहचान होती है। तो अगर आपने ये सब बातें किसी के आगे कही तो हो सकता है कि वो सब आपको इन्हीं सब चीज़ों से जज करने लगे और फिर आपको उनका भरोसा जीतने में और भी ज़्यादा परेशानी होने लगे। तो बस आप जुड़े रहो इस वीडियो में आखिरी तक, और अगर आप अब तक मेरे साथ इंस्टाग्राम पर नहीं जुड़े हो तो वहाँ मेरे साथ ज़रूर जुड़ो ताकि मेरी हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। इंस्टाग्राम पर आप मुझसे बात भी कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। पर पहले इस वीडियो को अच्छे से समझ लो, फिर वहाँ भी बात कर लेंगे। अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अपने दिमाग के बारे में कभी किसी के आगे ये मत बोलो कि मेरा माइंड कमज़ोर है। अक्सर लोग हमारी चतुराई को बेहद नोटिस करते हैं। उन्हें ये दिखता है कि हम किसी चीज़ में कितने एक्टिव हैं, हम कितनी जिम्मेदारियां ले रहे हैं। पर अगर आपने किसी के सामने ये बात बोल दी कि मेरा माइंड कमज़ोर है, इससे होगा ये कि सामने वाला आपकी ही बात से आपको ऐसा समझने लगेगा कि आप उसके किसी भी काम के नहीं। यानी अगर फ्यूचर में आपसे कुछ ऐसी गलती होती है जिसमें कॉमन सेंस की ज़रूरत थी, तो हो सकता है कि उसे बार बार ये बात याद आए कि आपने उसे ऐसा बोला था कि आपका माइंड कमज़ोर है। फिर वो आपको छोटी मोटी चीज़ की भी जिम्मेदारी उठाने लायक नहीं समझेगा। अब यह चीज़ तो जाहिर है कि आपको भी हर्ट करेगी। इसीलिए अगर आपका माइंड थोड़ा वीक है या आपको ऐसा लगता है तो ब्रेन की अलग अलग एक्सरसाइज होती है जिससे हमारा माइंड शार्प बनता है। इस पर मैंने अलग अलग वीडियो बनाई हुई है, आप माइंड या ब्रेन Undiscovered Truth लिखकर सर्च कर सकते हैं। इसके बाद किसी को ये मत बताओ कि मेरा पास्ट कैसा था। यानी ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि आप हर किसी को अपने पास्ट के बारे में बताए जा रहे हैं, जबकि आपको पता भी नहीं है कि वो लोग कितने दिन आपके साथ रहेंगे। हम सबका एक अलग पास्ट होता है, किसी का अच्छा होता है और किसी का बुरा भी। हम सब किसी की कहानी का हीरो है और किसी की कहानी के विलन भी। कोई हमें इतना प्यार करता है कि उसे हम में कोई कमी नजर नहीं आती, और कोई इतनी नफरत करता है कि हमारी कोई भी खूबी उसे कभी नहीं दिखती। हम यार किसी को ये नहीं समझा सकते कि हम कितने अच्छे हैं और कितने बुरे, जब तक आप सामने वाले को अच्छे से नहीं समझ लेते। यानी ऐसे कि आप किसी को कितनी बात बताओगे और वो कितनी बात समझेगा, आपको अपनी बात किस तरह से बतानी है कि वो वैसे ही समझे जैसे आप बता रहे हो, ये सब कुछ आपको जानना बहुत ज़रूरी है। उसका नेचर आपके दिमाग में तभी बैठ पाएगा जब आप उसे अच्छे से समझोगे और उसके साथ टाइम बिताओगे। पर किसी को बिना जाने अपने पास्ट की हर बात उसे बता दोगे और वो शख्स आपके साथ लाइफ बिताने वाला है तो जाहिर है वो आपको थोड़ा बहुत तो जज करेगा ही। इसके बाद हमेशा सैडपन किसी के आगे मत दिखाओ। अब यार जाहिर सी बात है कि हम ऑफिस में हैं, हमने काम वगैरह किया और छः साढ़े छः तक हम ऑफिस से निकले और फिर सोचा कि आज थोड़ा सा टाइम बाहर भी स्पेंड करेंगे, किसी दोस्त से मिलेंगे और उससे बात करेंगे। और फिर किसी को आपने कॉल किया और मिलने बुलाया। अब वो मिलने आया तो आप चाहते थे कि आपका मूड उससे बात करके फ्रेश हो जाए, आपको थोड़ा अच्छा लगे। मगर वो बंदा आया तो अपनी ही गाथा गाने लगा, अपनी ही लाइफ का दुख दर्द आपको बताने लगा।
अब चलो एक दो बार ऐसा हुआ तब तो ठीक है, पर अगर वो जितनी बार भी मिला उतनी बार आपको अपने दर्द सुनाने लगा तो आपको बहुत अजीब लगेगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि आप उससे मिलना ही बंद कर दोगे, क्योंकि आपको खुद उस बंदे से इरिटेशन होने लगेगी। अब सोचो जब आप किसी ऐसे बंदे से मिलना पसंद नहीं करोगे जो हर बार सिर्फ रोता रहता है, उसे कभी आपने मुस्कुराते हुए नहीं देखा, तो क्या आप अगर ऐसे बन गए तो कोई आपसे मिलना चाहेगा? नहीं, क्योंकि हम सबको थोड़ी बहुत खुशियां चाहिए होती है, तभी तो उस पल को हम एंजॉय कर पाते हैं ना। इसलिए अपने दुख दर्द आपको जिसको बताने हैं बेशक बताओ, मगर उसके साथ साथ उम्मीद भी जिंदा रखो, अपने अंदर खुश भी रहो, अपने आप को फील करो, ये नेचर, ये हवा, ये मोमेंट सब इंजॉय भी करो। और इसके बाद दूसरे बंदों की बुराई तब तक मत करो जब तक आपको ये यकीन ना हो जाए कि वो शख्स आपके जानने वालों से कनेक्ट नहीं है। क्योंकि कई बार हमें किसी के बारे में कुछ ऐसा पता होता है जो है तो गलत और सच भी है, पर कोई हमारे जान पहचान का बंदा उस बंदे के बहुत क्लोज जाने की कोशिश कर रहा है तो हम उसे डायरेक्ट ये चीज़ नहीं बोल सकते। इससे हो सकता है कि वो हम पर यकीन ना करे या फिर हमसे मिलना ही बंद कर दे। हमें थोड़ा सा वेट करना चाहिए। जब सामने वाला बंदा खुद से ये बोले कि यार मुझे ये चीज़ लगी है, मुझे लग रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए, क्या मैं ठीक सोच रहा हूँ या नहीं, पता नहीं चल रहा। जब वो कुछ ऐसा बोले तब आप वो वाली बात बताओ कि मुझे ये चीज़ पहले से ही मालूम थी, पर मैंने तुम्हें डायरेक्ट इसलिए नहीं कहा क्योंकि मुझे मालूम नहीं था तुम कितना इस बात पर यकीन करोगे और कितना नहीं। इस तरह से आप दूसरे की नज़र में बने भी रहोगे और बात भी सच निकल जाएगी। तो दोस्तों ये थी कुछ बातें जो आपको बता सकती है कि आपको पब्लिक में किस तरह से रहना चाहिए जिससे आपका कॉन्फिडेंस लो ना हो। मुझे उम्मीद है आज की वीडियो से आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करो और comment में मुझे ज़रूर बताओ कि आपको ये बातें कैसी लगी। इसके साथ ही मेरे साथ इंस्टाग्राम पर अभी जुड़ो। इंस्टा पर मैं काफ़ी चीज़ें अपडेट करता रहता हूँ जो मुझे यकीन है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।